क्या आपने कभी देखा है कि आपकी दृष्टि के क्षेत्र में कुछ तैर रहा है? ये एक छोटे कीड़े या एक पारदर्शी बूंद की तरह लग सकता है और जब भी आप करीब से देखने की कोशिश करते हैं तो वो गायब हो जाता है और जैसे ही आप अपनी नज़र बदलते हैं, फिर से प्रकट हो जाते हैं। पर इसके लिए अपनी आँखें धोने मत जाओ। आप जो देख रहे हैं वो एक सामान्य घटना है जिसे फ्लोटर के रूप में जाना जाता है। इन वस्तुओं का वैज्ञानिक नाम मुस्काई वॉलिटेंटस है, जो फ्लाइंग मक्खियों के लिए लैटिन है और अपने नाम के अनुरूप ही वो कुछ परेशान करने वाली हो सकती हैं। वास्तव में वो कीड़े या किसी भी प्रकार की बाहरी वस्तुएँ नहीं है, बल्कि वो आपकी आँखों की पुतली के अंदर मौजूद होते हैं। फ्लोटर्स जीवित प्रतीत हो सकते हैं क्योंकि वो चलते हैं और आकार बदलते हैं, लेकिन वो जीवित नहीं है। फ्लोटर्स छोटी वस्तुएँ हैं जो आपकी आँखों के पीछे नाजुक रेटिना पर छाया डालती हैं। वो ऊतकों के टुकड़े लाल रक्त कोशिकाएँ या प्रोटीन के गुच्छे भी हो सकते हैं। वो विट्रियस ह्यूमर के भीतर निलंबित होते हैं, वो जेल जैसे तरल हैं जो आपकी आँखों के अंदर भरे होते हैं। इसलिए फ्लोटर्स आपकी आँखों की गति के साथ बहते हैं और जब आप आँख बंद करते हैं तो इसमें थोड़ा उछाल आता है। फ्लोटर्स मुश्किल से ही अलग अलग हो सकते हैं। वो रेटिना के जितने करीब होते हैं उतने ही अधिक दिखाई देने लगते हैं, ठीक उसी तरह जैसे कि जब आप अपने हाथ को ओवरहेड लाइट वाली टेबल के करीब रखने से अधिक स्पष्ट रूप से छाया बनती देखते हैं। और फ्लोटर्स विशेष रूप से ध्यान देने योग्य होते हैं जब आप एक चमकदार सतह को देख रहे होते हैं, जैसे कि खाली कंप्यूटर स्क्रीन, बर्फ या खाली आसमान। वहाँ बैकग्राउंड की स्थिरता के कारण उन्हें अलग से देखना आसान होता है। रोशनी जितनी तेज होती है, आपकी पुतली उतनी ही ज्यादा सिकुड़ती है। इसका प्रभाव एक बड़ी फ्यूज लाइट को एक ओवरहेड प्रकाश बल्ब के साथ बदलने के समान है, जिससे परछाई भी स्पष्ट दिखाई देती है। एक और दृश्य घटना है जो फ्लोटर्स के समान दिखती है, लेकिन वास्तव में उनमें कोई संबंध नहीं होता है। यदि आपने चमकीले नीले आकाश को देखते समय प्रकाश के छोटे बिंदुओं को इधर-उधर भागते हुए देखा है, तो जो आपने अनुभव किया है उसे नीले क्षेत्र के एंटोपिक घटना के रूप में जाना जाता है। कुछ मायनों में ये फ्लोटर्स को देखने के विपरीत है। यहाँ आप परछाई नहीं देख रहे हैं, लेकिन छोटी-छोटी चलती हुई खिड़कियाँ आपके रेटिना तक प्रकाश पहुँचा रही हैं। ये खिड़कियाँ वास्तव में आपके रेटिना की सतह के साथ कोशिकाओं के माध्यम से चलने वाली श्वेत रक्त कोशिकाओं के कारण होती हैं। ये ल्यूकोसाइट्स इतने बड़े हो सकते हैं कि वो लगभग एक कोशिका भरते ही उनके सामने एक प्लाज्मा स्थान खुल जाता है। क्योंकि कोशिकाओं में सामान्य रूप से मौजूद लाल रक्त कोशिकाओं की तुलना में अंतरिक्ष और श्वेत रक्त कोशिकाएँ नीले प्रकाश के लिए अधिक पारदर्शी होती हैं। जहाँ भी ऐसा होता है, हम अपनी कोशिकाओं के पथ का अनुसरण करते हुए और अपनी नाड़ी के साथ समय पर चलते हुए प्रकाश की एक गतिमान बिंदु देखते हैं, देखने की आदर्श स्थिति में आप ये भी देख सकते हैं कि डॉट के बाद एक काली पूंछ की तरह कुछ दिखता है। ये लाल रक्त कोशिकाएँ हैं जो ल्यूकोसाइट के पीछे एकत्रित हो गई हैं। कुछ विज्ञान संग्रहालयों प्रदर्शन में नीली रोशनी की एक स्क्रीन होती है, जिससे आप इन नीले आकाश को सामान्य रूप से अधिक स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। जबकि हर किसी की आँखें इस प्रकार के प्रभावों का अनुभव करती हैं, इनकी संख्या और प्रकार बहुत भिन्न होते हैं। फ्लोटर्स के मामले में वो अक्सर अनजान हो जाते हैं, क्योंकि हमारा मस्तिष्क उन्हें अनदेखा करना सिखाता है। हालाँकि असामान्य रूप से कई या बड़े फ्लोटर्स जो दृष्टि में हस्तक्षेप करते हैं, वो अधिक गंभीर स्थिति का संकेत हो सकते हैं, जिसके लिए तत्काल चिकित्सा उपचार की आवश्यकता हो सकती है। लेकिन ज़्यादातर समय फ्लोटर्स और ब्लू स्काई स्प्राइट्स जैसी एंटॉप्टिक घटनाएँ केवल एक सौम्य अनुस्मारक है कि जो हम सोचते हैं कि हम देख रहे हैं, वो हमारे जीव विज्ञान और दिमाग पर उतना ही निर्भर करता है जितना कि बाहरी दुनिया पर करता है। अब इस महत्वपूर्ण सवाल का जवाब दें, कुछ लोग क्यों लेफ्टी होते हैं? इस वीडियो से जानें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई भी नई बात सीखने का मौका ना चूकें।